नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। सबसे पहले तो एक ट्रिब्यूट लता मंगेशकर जी को, जो अब हमारे बीच नहीं रहीं। हमने एक बहुत बड़ा हीरा हम लोगों से बीच में से अब खो दिया है। अब हम बात करेंगे आज की खबर की, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। ये खबर हर परीक्षा के लिए, हर उस परीक्षार्थी के लिए महत्वपूर्ण है जो सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहा है, competitiveexams की तैयारी कर रहा है, चाहे वो एसएससी हो, चाहे वो क्लर्क हो, चाहे वो सुपर टेट हो, चाहे वो आपकी आईएएस पीसीएस की ही परीक्षा क्यों ना हो, क्योंकि एक ऐसा मुद्दा जो सभी के लिए बहुत बड़ा होता है। फटाफट देखते हैं खबर। आयु सीमा बढ़ाने के लिए अड़े अभ्यर्थी, नियमित रूप से नहीं कराई जा रही भर्ती, इंतजार में overage हो रहे हैं अभ्यर्थी। देखिए, दो प्रकार के आप लोगों को मुद्दे पता हैं। एक मुद्दा तो ये होता है कि भाई भर्ती ही नहीं आ रही तो आप overage हो जाते हो, और बहुत से केसेस में तो ऐसा होता है कि आपने फॉर्म भर दिया और वो फॉर्म भर के भरते भरते एग्ज़ाम ही नहीं हुआ और वो एग्ज़ाम भी पता नहीं कब हो रहा है, दो साल चार साल, और आप overage हो चुके हैं। तो ऐसी बहुत सारी समस्याएँ होती हैं जिनकी वजह से मेहनत करने वाले अभ्यर्थी पीछे रह जाते हैं। तो फटाफट देखते हैं खबर में क्या दिया हुआ है। तो खबर में ये दिया है, भर्तियों में भ्रष्टाचार एवं बेरोजगारी के मुद्दे पर भर्ती संस्थाओं के खिलाफ मोर्चा खोल चुके प्रतियोगी छात्र पुलिस भर्ती, जो कि दरोगा भर्ती है, के लिए निर्धारित अधिकतम आयु सीमा बढ़ाए जाने की मांग कर रहे हैं। प्रतियोगियों को इस बात की से समस्या है कि भर्ती हर साल नियमित रूप से ना कराए जाने के कारण अभ्यर्थी overage हो रहे हैं और जब चार पाँच साल भर, बाद भर्ती विज्ञापन जारी किया जाता है तो अधिकतम आयु सीमा पूरी कर चुकी अभ्यर्थी में शामिल होने में जो है वो वंचित रह जाते हैं। प्रतियोगी छात्र संघर्ष समिति की ओर से पुलिस प्रोन्नति एवं भर्ती बोर्ड और शासन को पत्र भेजकर ये मुद्दा उठाया है, जो कि बहुत अच्छा मुद्दा उठाया है। इस तरीके के मुद्दे वाकई में ये मुद्दे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर बात हमेशा होनी चाहिए। समिति की ओर से मांग की गई है कि पुलिस आरक्षी या उप निरीक्षक की भर्ती प्रतिवर्ष निकाली जाए। अगर किसी वर्ष रिक्तियां ना हो तो आगामी भर्ती में आयु अधिकतम आयु सीमा की गणना पूर्व भर्ती के आधार पर की जाए। पुलिस आरक्षी की अधिकतम आयु सीमा 22 वर्ष से बढ़ाकर 25 वर्ष की जाए और उप निरीक्षक भर्ती की अधिकतम आयु सीमा 30 वर्ष की जाए। समिति के अध्यक्ष अवनीश पांडे का कहना है कि जब सबसे कठिन आईपीएस की ट्रेनिंग को सामान्य वर्ग के लिए 30 वर्ष और आरक्षित वर्ग के लिए 35 वर्ष की आ, में पूरी कर सकते हैं, तो दरोगा एवं सिपाही भर्ती में क्रमशः 30 और 25 की आयु ट्रेनिंग को क्यों नहीं कर सकते हैं। समिति से मीडिया प्रभारी प्रशांत पांडे ने मांग भी की है कि परीक्षा में प्रत्येक खंड में उत्तीर्ण होने के लिए पचास फीसद अंकों की अर्हता समाप्त की जाए। अब बीएड एवं टीईटी 2011 के क्वालिफाई और बहत्तर बहत्तर हज़ार ही कहा जाता है इसको, बहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती के अचयनित अभ्यर्थियों ने प्रदेश सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। वर्षों तक शिक्षक भर्ती प्रक्रिया में शामिल होने से वंचित रह गए। इन अभ्यर्थियों ने रविवार को चंद्रशेखर आज़ाद पार्क में बैठक की। अभ्यर्थियों के प्रतिनिधिमंडल ने समाजवादी पार्टी के जिला कार्यालय में ज्ञापन देकर सपा को समर्थन की घोषणा की। जिलाध्यक्ष ने उन्हें आश्वस्त किया कि सपा की सरकार बनी तो अभ्यर्थियों को न्याय मिलेगा। ज्ञापन देने वाले ये यह लोग शामिल थे। तो देखिए, पार्टी की बात नहीं कर रहे हैं, लेकिन यह दो मुद्दे बहुत बड़े हैं। जैसे आपको पता है, आज तक बहत्तर हज़ार जो शिक्षक भर्ती जो मायावती जी के टाइम की थी, फिर वो अखिलेश जी के टाइम भी निकल गया और आज योगी जी का टाइम भी निकल गया, लेकिन वह भर्ती आज भी कंप्लीट नहीं हो पाई है। उसमें आज भी केस चल रहे हैं। तो जो अभ्यर्थी overage हो जा रहे हैं उनके खिलाफ क्या कार्रवाई है? नाइंसाफ़ी के सिवा उनके साथ कोई नहीं है। एक मुद्दा बहुत अच्छा है कि आप आज तैयारी कर रहे हो किसी भर्ती के लिए और एक साल, दो साल, तीन साल भर्ती नहीं निकली और आप overage हो गए, तो इसमें आपका क्या कसूर है भाई? हर साल जैसे यूपीएससी एग्जाम्स लेता है, एसएससी का कैलेंडर आता है, इसी तरीके से हर भर्ती का कैलेंडर होना चाहिए ताकि हर उम्र के हर वर्ग के इंसान के साथ न्याय हो सके। होते हैं कुछ लोग जो कि अपने अंतिम समय में जब वो overage होने वाले होते हैं तब उनमें ये जागा जागते हैं कि नहीं अब मुझे नौकरी की तैयारी करनी है, तो उनके साथ गलत होता है। जो अभ्यर्थी तन मन धन सब लगा के तैयारी कर रहा है और अगर वो एग्ज़ाम ना दे पाए क्योंकि वो overage है तो उसके साथ बहुत गलत होता है। बहुत अच्छी मांग, मैं कहूँगा एक सेंसिबल तरीके से कोई बात रखी गई है, इस पर ज़रूर चर्चाएं होनी चाहिए और होप सो सरकार या कोई भी कमेटी या जो भी होगी वो इस पर एक ऐसा फैसला ले कि जो सभी के साथ न्याय कर सके। इसी तरीके कोई भी जानकारी अगर आपको चाहिए तो इस चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। मैथ्स का कोर्स चल रहा है, थोड़ा बीच में बिजी शेड्यूल के चक्कर में नहीं हो पाया, बट वीडियोस कंटिन्यू आपको मिलती रहेंगी। लास्ट तक आपने वीडियो की उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फटाफट लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन जरूर दबाइए ताकि सबसे पहले वीडियोस आप तक पहुंचे। Thank you and have a nice day.